हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो नौ बजे का टाइम होगा ये और यहाँ पे मैं लग गई हूँ अपनी क्लीनिंग पे। हन्नू चले गया था, उसके बाद ही मैंने आज स्टार्ट किया क्योंकि ना आज हन्नू ने बहुत परेशान किया मुझे। वैसे मैं उसके जाने से पहले झाड़ू वगैरह, किचन का काफ़ी काम, आधा काम मैं कर ही लेती थी, लेकिन आज उसने बहुत ज़्यादा परेशान किया। मतलब खुद नाश्ता भी खुद नहीं किया, खिलाना भी पड़ा, प्लस बोला नहीं मुझे स्कूल नहीं जाना है। और मतलब ये कितनी चार दिन की छुट्टी कब पड़ेगी, आजकल बीच में थी ना तीन चार दिन की उनकी छुट्टी, तो बस यही डिस्टर्ब हो गए, चार दिन की छुट्टी कब पड़ेगी, ये कब होगा, फिर मुझे खेलना है, फिर खेली उसके साथ आधा घंटा कम से कम खेली होंगी, फिर जाके अपना काम मतलब उसे रेडी किया, ये सब सब चीज़ मतलब बस ब्रश भी ढंग से अब खुद ही करवाना पड़ा, हर चीज़ आज खुद ही करना पड़ा, तो बस बहुत ज़्यादा पैम्पर करना पड़ा मतलब उसे। तो बस यही होता है ना बच्चों का, कभी कभी जैसा मूड हो बच्चों का ना। एक तो मौसम भी ठंडा हो रहा है ना और काफ़ी लेट तक भी, जैसे वो सुबह जल्दी उठ जाता था, लेकिन आज तक, आज ना, आजकल लेट तक सोया रहता है। तो अंदर वाले रूम की तो क्लिप ही नहीं बनी <laughs> जब मैं सब वो कर रही थी, बिस्तर वगैरह उठा रही थी, तो आ गई हूँ सीधे बाहर वाले ही रूम में। बस अंदर भी थी बट अंदर की क्लिप ही नहीं बनी। तो अंदर मैंने सब बिस्तर वगैरह, एक बिस्तर तो पहले ही उठा लेती हूँ, एक बिस्तर रहता है, हन्नू ले, हन्नू रहता है ना उस पर, तो एक बिस्तर मतलब वही कंबल वगैरह रहती है। तो बस ये बाहर आ गई हूँ, बाहर की सफाई कर लूँगी। और बिस्तर वगैरह झाड़ने के बाद, झाड़ू लगने के बाद तो लगता है बस आधा काम तो हमारा हो ही गया। तो बस यहाँ पे बिस्तर वगैरह, और एक बार अगर झाड़ के लगा लो ना, वैसे तो सही रहता है, पर फिर भी झाड़ के लगा लो तो थोड़ा काफ़ी देर तक चलता है, नहीं तो शाम तक, शाम को भी करना ही पड़ता है बिस्तर वगैरह सेट। तो बस इसके बाद मैं झाड़ू लगा लूँगी। और हाँ, कुछ बोलना चाह रही थी, पता नहीं क्या मैं भूल गई। तो बस झाड़ू लगा लूँगी। और झाड़ू ऐसी मतलब एक बार झाड़ू सबसे बड़ा काम मुझे झाड़ू का लगता है, क्योंकि साफ़ सफाई से अगर झाड़ू लगे ना, देखो कूड़ा, देखो अब आरफ के ना बैग कल फट गया था, उसका बैग ले गए थे हम सिलाने के लिए, ऊपर से मतलब ऐसे फट रहा था वो, अभी पूरा फटा नहीं था, जैसे वो नहीं होती है ना जो टांगते गैलीज होती है वो, उनको वो करना था, तो वो सिला के लाए थे। तो उसके बैग के अंदर ये तीन ये मतलब कूड़ा था, ये कागज़ जो होते हैं। तो बस ये किचन से भी झाड़ू लगा के ले आई हूँ, और एक ही साथ में सब जगह झाड़ू लगा लेती हूँ, गैलरी से, सीढ़ी से, सब जगह से झाड़ू लगा के ले आती हूँ। तो बस यहाँ पे झाड़ू लग गई है। झाड़ू लगने के बाद मैंने पोछा मैंने सिर्फ रूम में लगाया था और आधा ही लगाया था, क्योंकि फिर इनके साथ खाने के लिए मतलब ये होता है, ये रुके रहते हैं ना कि नाश्ता करना है, तो मैं बोलती हूँ नहीं आप कर लो नाश्ता, बट फिर ये बोलते हैं साथ में ही करेंगे, तो इस वजह से मैं आधा काम मैंने छोड़ दिया था। मतलब किचन के बर्तन तो एक बार के हो रखे थे, किचन क्लीन हो रखा था, फिर यही है नाश्ते के बर्तन रहेंगे। तो बस यहाँ पे नाश्ता कर रहे हैं और साथ में मतलब बातें भी कर रहे हैं, साथ साथ नाश्ता भी कर रहे हैं। और क्या बोल, कुछ बोलना चाह रही थी। हाँ पोछा भी मैंने मतलब आधा बरामदे में लगा दिया है, कमरे में लगा दिया, सीढ़ियों में लगा दिया, आधा बरामदा रह रहा है। फिर वैसे भी कपड़े धुलने हैं ना, मशीन भी मेरी लगी हुई है इस टाइम पे, और पूजा भी मैंने कर ली है, मशीन भी लगी हुई है साथ साथ। फिर ये होता है कि इधर गीला हो ही जाता है, तो मैंने कहा चलो आधा बरामदा मैं तब लगा लूँगी। और तो बस यहाँ पे नाश्ता कर लेते हैं। तो नाश्ता करने के बाद हम आ गए थे, मतलब ये धूप पे बैठ गए थे, और मैं यहाँ पे कपड़े, मैंने बोला था ना मशीन लगी हुई है, तो बस कपड़े मैं ड्रायर के लिए डाल रही हूँ। और जब तक थोड़ा कपड़े ड्रायर होंगे तब तक मैं थोड़ा धूप में बैठ जाती हूँ इनके साथ। ये तो बैठे, मुझसे वैसे बैठा नहीं जाता धूप में ज़्यादा देर ना, तो और गर्म कपड़े मैं पहनने लगी हूँ। आप लोग पहन रहे हो गर्म कपड़े की नहीं पहन रहे हो बताना, मैं तो पहनने लगी हूँ। तो बस यहाँ पे जब तक कपड़े ड्रायर होंगे तब तक मैंने कहा, वैसे मेरे अभी बर्तन भी धुलने के लिए हैं, बट मैंने कहा चलो तब धुलूँगी थोड़ी, मतलब फिर ये मैं बर्तन धुलने में लग जाऊँगी, फिर मैं कपड़े डालना भूल जाऊँगी, मेरा ऐसा होता है। तो फिर इसलिए मैंने कहा पहले थोड़ी देर धूप सेक लेते हैं तब तक। और दन वगैरह भी मैंने जो ये नीचे बिठाती हूँ कालीन ना, ये भी मैंने धूप में डाले हुए हैं। रात को ही मैंने डाल दिया था बाहर, क्योंकि सुबह ना फिर याद नहीं रहती, फिर याद मतलब फिर यही होता है कि ठंडा लग रहा है पाँव में, कौन उठा रहा कौन उठा रहा, फिर बाद में उठाया जाता है और धूप चल जाती है फिर, इसलिए मैंने रात को ही झाड़ झूड़ के रात को डाल दिया था मैंने, सुबह धूप लग जाएगी, क्योंकि यहाँ पे से धूप अब ना जल्दी जाने लगी है। तो कपड़े ड्रायर हो गए हैं और उसके बाद आ गई हूँ मैं छत के ऊपर। तो अब मैं डाल दूँगी कपड़े सुखाने। और तार ना ये बस टूटी टूटी रखी है पूरी, थोड़ा रह रखी है, टूट रही है बार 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 जुड़ा रहे हैं हम, बस ऐसे ही ये काम चल रहा फ़िलहाल। तो बस कपड़े डाल दूँगी और कपड़े भी ज़्यादा भी नहीं थे, काफ़ी थे। आजकल हो ही जाते हैं ना, जैसे एक ने पूरे कपड़े चेंज किए तो अब कल होंगे, कल भी होंगे कपड़े, कल बच्चों को नहलाऊँगी। आजकल मैं अब एक दो दिन छोड़ के ही नहला रही हूँ बच्चों को, क्योंकि बीच में ना फीवर जैसा आने लगा था ना, सबको ऐसे ही हो रहा था। मतलब हाँ, आरव को भी आया है हल्का फीवर, हन्नू को भी आया है एक एक दिन, तो इसलिए मैं ना अब ऐसे एक दिन छोड़ के ही नहला रही हूँ बच्चों को, या तो आज शाम को नहला लूँगी या कल सुबह नहा के। और आरव का तो ये होता है सुबह जाता है जल्दी, तो फिर देखती हूँ कैसे नहलाऊँगी। मतलब कल कुल मिला के कल कपड़े होंगे धुलने के लिए, क्योंकि फिर बृहस्पतिवार भी रहता है अगले दिन।
तो कपड़े वगैरह धुलने के बाद मैं आ गई थी नीचे, मतलब वो धुलने के सुखाने के बाद मैं आ गई थी नीचे और थोड़ी देर दो पाँच मिनट धूप में रही होंगी मैं, और मुझे लेकिन धूप से रहा ही नहीं गया, तो बस नीचे आ गई हूँ और बर्तन धुल रही हूँ। बस यही है, ये नाश्ते के बर्तन है जो अभी हमारे मतलब हमने जो किए हैं पहले के एक बार के तो मैं धुल दी हूँ। अब बर्तन कितने होते हैं ना, कितने हम धुलते हैं, फिर भी बर्तन बढ़ते ही जाते हैं, कम ही नहीं होते हैं। तो यहाँ पे बर्तन धुल लूँगी और पोछा भी मैंने जैसे बोला था ना अभी आधे बरामदे में और किचन में मेरा पोछा रह रखा है, तो बस यहाँ पे ये सब साफ़ कर दूँगी। नल वगैरह, नल भी मैं रोज़ साफ़ करती हूँ ना, चमकते रहते हैं नल, और सिंक वगैरह साफ़ करके इसके बाद मैं पोछा लगा लूँगी। तो फ्रेंड इसके बाद मैं कुछ देर बैठ गई थी आराम से, आराम से क्या, बस यही दिमाग चलता रहता है कि ये काम करना है, ये काम करना है। तो बारह बजे करीब आ गई हूँ मैं रूम के अंदर, क्योंकि एक बजे लेने जाना है, तो उससे पहले मैं चावल और मतलब दाल दोनों बना के जाती हूँ। तो दाल तो उबल गई थी, तो यहाँ पे मैंने कहा दाल छौंक देती हूँ और डाल दिया है मैंने प्याज डाल दिया है। तो जब तक प्याज होता है तब तक मैं रिफाइंड का डब्बा भी खाली हो गया था, रिफाइंड भर दूँगी और दाल छौंक लूँगी। तो डाल दिया टमाटर, टमाटर के साथ डाल दिया है नमक जो ज़रूरी है, गल जाएगा और ये देखो गल भी गया। तो इसके बाद डाल दूँगी मसाले, और वैसे मैं पेस्ट बना के डाल ये अदरक लहसुन का वो प्याज टमाटर का, बट ना चने की दाल है ना, इसमें ये कच्चा मतलब ये प्याज टमाटर मोटा मोटा ही वाला टेस्ट आता है मुझे, मतलब टेस्ट आता है, वैसे मुझे नहीं पता। तो बस यहाँ पे मेरी दाल वगैरह छौंक दी है, इसके बाद मैं चावल चढ़ा लूँगी।
सो फ्रेंड अभी शाम के पाँच बज रहे हैं और आजकल ना मुझे सोने की आदत पड़ गई है। दिन में तीन बजे सोती हूँ और पाँच बजे उठती हूँ। कल भी सोई थी, आज भी। फिर ना रात को थोड़ा प्रॉब्लम होती है नींद आने में। बच्चे देख रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, अभी लैपटॉप देख रहे हैं। अभी कपड़े लेके आई हूँ छत से, उठी हूँ तो चाय बनाई है और अब चाय पियेंगे और छत से कपड़े लेके आई हूँ। मैंने कहा व्लॉग का एंड तो मैंने किया ही नहीं, तो चलो व्लॉग का एंड करते हैं। जो भी चैनल पे नए हैं, भूल जाती हूँ कभी कभी, चैनल पे नए आए हैं वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.